Everyone, welcome to civil Guru अभी। इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए जो वैकेंसी निकाली गई है उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। इसमें अगर हम जनरल की बात करें टोटल 10 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए 2 पोस्ट है, ओबीसी के लिए 5 पोस्ट है, एससी के लिए 4 पोस्ट है और एसटी के लिए कोई पोस्ट नहीं है। टोटल नंबर आप अगर हम पोस्ट की बात करें तो ये 0 है। आगे हम बढ़ते हैं। इसमें अगर सैलरी की बात करें तो चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये अगर आप ये पेपर निकाल लेते हैं तो आपकी सैलरी शुरुआत रहेगी चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से। अगर अदर स्टेट वाले भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर जिन लोगों ने यूपीबीटी से डिप्लोमा किया हुआ है सिविल इंजीनियरिंग में वो भर सकते हैं। जिन लोगों ने अदर स्टेट से किया हुआ है वो भी ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर हम इसमें एज लिमिट की बात करें तो 18 वर्ष से 40 वर्ष तक आप ये फॉर्म भर सकते हैं। अगर हम बात करें कि एज लिमिट में छूट कितनी दी जाएगी, एससी, एसटी और ओबीसी के लिए 5 ईयर। अगर आप एक्स सर्विस मैन हैं तो मिनिमम उसके लिए आपको 5 ईयर दी जाएगी। अगर आप किसी आर्म फोर्स में हैं तो उसके लिए आपको मिनिमम 15 ईयर का दिया जाएगा। आपकी एज जो है वो 55 ईयर रहनी चाहिए। आगे बात करते हैं इसमें पेपर का जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कैसा होता है। इसमें टोटल 200 क्वेश्चन आएंगे। 150 क्वेश्चन वो आपके civil engineering subject diploma level का जो जितने भी सब्जेक्ट है वो सारे रहेंगे। 20 क्वेश्चन आपके जीके का रहेगा, 20 क्वेश्चन आपके रीजनिंग के रहेंगे और 10 क्वेश्चन आपके हिंदी के रहेंगे। प्रत्येक क्वेश्चन एक मार्क का होगा। अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो उसके लिए आपके 0.25 मार्क कटेंगे। चलिए हम इसमें फ़ीस की बात कर लेते हैं, कितनी फ़ीस है। अगर हम एस सी एस टी की बात करते हैं, यूपी कैटेगरी, अगर यूपी से आप बिलोंग करते हैं तो 700 रुपये है। अगर आप ओबीसी हैं या जनरल कैटेगरी के हैं तो आपको 1000 रुपये देने होंगे। अगर आप अदर स्टेट से हैं, कोई भी आपकी कैटेगरी है, तो आपको 1000 रुपये देने होंगे। अगर इसमें आगे हम बात करते हैं कि एग्जा-, एग्ज़ाम कब होगा, एप्लीकेशन फॉर्म कब से फिलअप किए जाएंगे। इसमें आप देख रहे हैं कि जो एग्ज़ाम होगा ये फोर्थ वीक ऑफ मार्च 2021 यानी मार्च के आखिरी महीनों के दिनों में होगा। अगर हम इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन की बात करें, ऐसी कब की शुरुआत हो रही है, तो ये 3/2/2021 से 23/2/2021 तक ये ऑनलाइन फॉर्म फिलअप होंगे। इसको सबमिशन करने की डेट वही है।
तो दोस्तों, ये एंड है इस वीडियो का। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।